हेलो गाईज, वेलकम टू जी के प्लानेट, आज इस टुटोरियल में हम कुछ फ्रेक्शन से रिलेटड सिंप्लिफिकेशन की ट्रिक्स को जानेंगे इस तरह के सवाल SSC, CGL और बैंक, PO के एक्जांस में बहुत बात आते हैं तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, और सबसे पहले हम एक चीज आपको बता दें, कि अगर हमारे पास कोई एक फ्रेक्शन दे रखा है, सपोस कर यह हमारे पास एक फ्रेक्शन 1 अपॉन 20 का दे रखा है, तो इस 1 अपॉन 20 को हम किस तरीके से ब्रेक कर सकते हैं, अगर हम यह जो नीचे डिनॉमेटर में 25 लिखा है, इसको हम देखें, तो 4 इंटु 5, 4 इंटु 5 हमारा जो है, 20 होगा, और अगर यह जो दो मल्टिपल हैं, इन दोने की बीच का डिफरेंस निकाले जाने की 5 माइनस 1, तो डिफरेंस क्या है, 1 है, अगर यह डिफरेंस और यह जो इसके नुमेटर में नमबर यह इक्वल होगी, तो छोटी 1 अपॉन इसमॉडल नमबर माइनस 1 अपॉन लाजर नमबर, इस तरीके से हम इस दिए हुए फ्रेक्शन को ब्रेक कर सकते हैं, एक एक्जामपल हम और लेते हैं, सपोस करिए यह दूसरा एक्जामपल है, 2 अपॉन थर्टी फाइब, यहाँ पर देखिए नुमेरेटर में जो है हमारा दो है, तो अब हम डिनॉमेटर के नमबर को इस तरीके से मल्टिपलाई करके लाएं, ताकि उन दो मल्टिपल का डिफरेंस दो के इक्वल हो, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि 5 इंटू 7, 5 इंट 7, 35 होता है, इसलिए 2 अपॉन 35 को हम 1 अपॉन 5 माइनस 1 अपॉन 7 भी लिख सकते हैं, यहाँ पर देखिए, 5 और 7 का डिफरेंस 2 है, और नुमेरेटर में भी 2 है, इस तरीके से हम 2 अपॉन 35 को भी ब्रेक कर सकते हैं, एक एक्जामपल और लिजिए, 3 अपॉन 40, यहाँ पर देखिए, नुमेरेटर का नंबर 3 है, अब अगर हम यहाँ पर 5, 40 को, यानी डिनॉमेटर के नंबर को हम किस तरीके से ब्रेक करें, 8 इंटु 5, 8 इंटु 5 को जो डिफरेंस है, वो कितना है, 3 है, और यही 3 क्या है, नुमेरेटर में है, इसलिए 3 अपॉन 5 को हम लेख सकते ह हैं, तो यह तो इस ट्रिक को इस्तमाल करने से पहले जो चीज़े यूज़ होंगी, यह तो वो थी, चलिए, इसके बाद हम इस से रिलेटर कुछ प्रॉब्लम को सॉल करते हैं, यहाँ पर देखिए, पहला नंबर है 1 अपॉन 6, फिर है 1 अपॉन 12 प्लस 1 अपॉन 20, इस नं कर सकते हैं, 4 इंटू 5 पर, ठीक है, अब देखिए, 1 अपॉन 6 कॉम क्या लिख सकते हैं, 1 अपॉन 2 माइनस 1 अपॉन 3, उसके बाद 1 अपॉन 12 कॉम लिख सकते हैं, 1 अपॉन 3 माइनस 1 अपॉन 4, 1 अपॉन 20 को लिख सकते हैं, 1 अपॉन 4 माइनस 1 अपॉन 5, देखिए, यह हमने पहले करना सिखाया इससे पहले इससे पहले बारी स्लाइड में यहाँ पर देखिए 1 upon 3 1 upon 3 कैंसल हो जाएगा क्योंकि प्लस माइनस है फिर माइनस 1 upon 4 प्लस 1 upon 4 कैंसल हो गया यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि सिर्फ तो एक first का जो number था वो बचता है और एक last का number बचता है यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक continuous process बन रहे है टू इंटू 3, 3 इंटू 4, 4 इंटू 5 examination में हमेशा इस तरह के ट्री की सवाली पूछे जाते हैं क्योंकि examination का purpose होता है आपका presence of mind चेक करना ना कि आपके पूरा उस question को solve करवाना अब देखिए इस बड़े fraction को हम simply one upon two minus one upon five के term में लिख सकते हैं और अगर हम यहाँ पर 10 calcium लेंगे तो five minus two यानि की three upon ten ये इसका answer होगा चलिए एक और example का मदद से हम इसको solve करेंगे देखिए यहाँ पर example है one upon twenty plus one upon thirty plus one upon forty two plus one upon fifty six और one upon seventy two यहाँ पर numerator में one है तो यह याद रख कि जब numerator में one है तो denominator की number को इस तरीके से break करिए ताकि जो multiples जिन दो number का multiple twenty आएगा उन दोनों की इसका difference भी numerator की equal हो यहाँ पर numerator one है इस लिए उन दो numbers का जिनको product करके हम twenty लाएंगे उनका difference भी हमेसा one की equal होगा देकि इसको हम इस तरीके से twenty को break करेंगे अगर तो four into five चार पंचे बीस अदे की चार और पांच के difference भी किसके equal है numerator की equal है similarly यहाँ पर हम thirty को भी break कर सकते हैं five into six फिर seventy two 42 को भी हम कर सकते है six into seven और 56 को कर सकते है seven into eight और यहाँ पर last number बसता है 72 तो seventy two को हम कर सकते है eight into nine ठीक है यहाँ पर देखिए continuous change बन रहे है four into five फिर यहाँ पर five into six six into seven seven into eight और eight into nine तो दोस्तों इस तरह के जब continuous एक नंबर बनेगी तो हमें 20 के नंबरों को सारे cancel out हो जाता है यह हमने पिछले वाले example पर देखा सिर्फ first जो नंबर है और last का नंबर यही दो नंबर बसती है तो इस पूरे fraction को हम लिख सकते है one upon four पहला तो माइनस में बसता है और last वाला तो सॉरी पहला तो positive नंबर होता है last में जो नंबर बसता है उसका negative लेना पड़ता है यादि कि one upon four minus one upon nine अब यहाँ पर 36 LCM हो जाएगा तो nine minus four यहाँ पर five upon 36 इसका answer हो जाएगा तो देखिए इस बड़े fraction की value को भी हम सिर्फ एक line में solve कर सकते हैं एक और example की तरफ पढ़ते हैं और यहाँ पर देखिए यहाँ पर numerator में दो दे रखा याने कि two upon thirty five plus two upon sixty three plus two upon ninety nine plus two upon one forty three अब देखिए यहाँ पर thirty five को हम इस तरीके से break करेंगे कि जिन दो number के product के बाद हमें thirty five मिलेगा उनके बीच का difference two की equal होगा तो देखि थर्टी five को हम break कर सकते हैं five into seven five सकते पैंतिस देखिए पाँच और दो की बीच में difference कितना है two का similarly 63 को हम लिख सकते हैं seven into nine और 99 को हम लिख सकते हैं nine into eleven और one forty three को हम break कर सकते हैं eleven into thirteen तो दोस्तों इसमें भी हमें कुछ नहीं करना सिर्फ first number बचेगा और last number बचेगा क्यों कि यहाँ पर एक continuous change बन रही है five seven seven nine देखिए यहां से जो number end हो रहा है अगला number वहीं से start हो रहा है यहाँ पर number nine end हो रहा है अगला number nine से start हो रहा है यहाँ पर 11 से end हो रहा है और यहाँ पर अगला number भी 11 से start हो रहा है जब इस तरह की continuous chain बनेगी तो हमारे पास सिर्फ first number बचेगा और last number बचेगा बीच के सारे number यहाँ पर आपस में cancel out हो जाएंगा दोस्तों हमेसा याद रखिए कि जब भी इस तरह के number होगा numerator में कोई भी value दे रखिए हो बस हमें याद रखना है कि numerator में जो number दे रखिए है denominator के जो multiples हैं उनका difference भी उसके equal ही होना चाहिए देखी यहाँ पर numerator में 2 है और जो हर एक number का difference आएगा multiples का 5 into 7 तो 5 और 7 की बीच का difference भी 2 है तो सारी number बीच cancel हो जाएगी तो बचेगी 1 upon 5 minus 1 upon 13 बाकी की सारी number cancel out हो जाएगी यहाँ पर याद रखिए यहाँ पर 2 है लेकिन हमें 1 ही लेना है अगर यहाँ पर difference 2 का आ रहा है तो अब देखी दोस्तों इसको हम वहती असानी से solve कर सकते हैं और इसका answer में एक line में मिल जाएगा चलिए एक और example लेते हैं 3 upon 40, 3 upon 88, 3 upon 154 और 3 upon 238 देखी अब यहाँ पर numerator में दे रखा है 3 तो अब जो हम denominator का factor करेंगे उन factors का difference भी 3 की equal होना चाहिए कुछ इस तरीके से हम इस number को arrange करेंगे ताकि बीच के जितने भी term है वो सारे cancel out हो जाएंगे फर्स्ट और लास्ट टर्म बचेगा तो देखी 40 को हम यहाँ पर तोड़ सकते हैं 5 into 8 और 5 और 8 की बीच का जो difference होता वो भी 3 होता है और यहाँ पर numerator में भी 3 है हमको यहीं चाहिए था फिर देखिए 8 into 11 भी हमारा 88 मिलेगा बीच का difference 3 रहेगा 11 into 14 करेंगे तो 154 मिलेगा और difference 3 का है उसके बाद 14 into 17 करेंगे तो 238 मिलेगा और difference भी हमारा 3 का है यहाँ पर भी एक continuous chain बने यह 5 into 8 यहाँ पर 8 से खतम होता अगला number 8 into 11 यहाँ पर 11 से end होता है अगला number 11 से start होता है 11 11 into 14 यहाँ पर जब continuous chain बनेगी तो 20 के सारे number cancel out हो जाएंगे केवल first और last term बचेगा तो first term हो गया 1 upon 5 minus 1 upon 17 अब हम दोस्तों इस number को solve करेंगे और इस बड़े से fraction की value सिर्फ हमें within 10 to 20 seconds आसानी से calculate कर सकते हैं तो इस वीडियो को यहीं समात करते हैं हमें उम्मीद है कि यह टाइब करना बिलकुल भी नहीं बूलें थैंक यू फॉर वाचिंग बाए बाए